खार्गे जी, सोन्या गांधी जी, बुपेश बगेल जी, केसी वेनुगोपाल जी, प्रियांका गांधी जी, स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के सब वरिष नेता, हमारे प्यारे कारे करता, भाईयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, और जो लोग इस अधिवेशन को टेलिविजन पे अलग-अलग स्टेट्स में देख रहे हैं, उनका भी मैं आज यहां स्वागत करता हूँ। चार महीने कनिया कुमारी से स्रीनागर तक भारत जोड़ो यात्रा हमने की। विडियो में आपने मेरा चहरा देखा, मगर हमारे साथ लाखों लोग चले थे। हर स्टेट में चले, बारिश में, गर्मी में, बरफ में, एक साथ हम सब चले। बहुत कुछ सीखने को मिला। अभी जब मैं विडियो देख रहा था, मुझे बाते याद आ रही थी। विडियो में आपने देखा होगा, पंजाब में एक मेकैनिक आकर मुझ से मिला। मैंने उसके हाथ पकड़े और सालों का, सालों की जो तपस्या थी उसकी, सालों का जो दर्द था, जो खुशिच, जो दुख, जैसे ही मैंने उसके हाथ पकड़े, हातों से मैंने बात पहचाने हैं। वैसे ही लाकों किसानों के साथ, जैसे ही हाथ पकड़े थे, जैसे ही हाथ मिलाते थे, गले लगते थे, एक ट्रांस्मिशन सा हो जाता था। शुरुआत में बोलने की जरूरत होती थी, क्या करते हो, कितने बच्चे हैं, क्या मुश्किले हैं, ये एक एक डेड़ महीना चला, उसके बात बोलने की जरूरत नहीं होती थी। जैसे ही हाथ पकड़ा, गले लगे, सन्नाटे में एक शब्द नहीं बोला जाता था। मगर जो उनका दर्द था, जो उनकी मेहनत थी, एक सेकंड में मुझे समझ आ जाती थी, और जो मैं उनसे कहना चाता था, बिना कुछ बोले वो समझ जाते थी। अभी मैंने देखा, आपने वो बोट रेस देखी होगी, केरल में, उस समय जब मैं बोट में बैठा था, पूरी टीम के साथ मैं रोइंग कर रहा था, मेरे पैर में भयंकर दर्द था, मैं उस फोटो में मुझकुर आ रहा हूँ, मगर मेरे दिल के अंदर रोना आ रहा था, इतना दर्द था, मैंने यात्रा शुरू की, काफी फिट आदमी हूँ, 10-12 किलोमेटर ऐसे दोड़ लेता हूँ, गमंड था, मैंने सोचा था, 10-12 किलोमेटर चल लेता हूँ, तो 20-25 किलोमेटर चलने में क्या बड़ी बात है, मेरी माइन में ये था, पुरानी इंजरी थी, कॉलेज में चोट लगी थी, फुटबॉल खेलते हुए, मुझे याद है, मैं दोड़ रहा था, मेरे दोस्त ने पीछे सरंगी मार दी, और घुटने में चोट लगी, दर्द गाइब हो गया था, सानों के लिए दर्द गाइब था, और अच्छानक, जैसे ही मैंने यात्रा शुरू की, दर्द वापिस आ गया, आप मेरे परिवार हो तो मैं कह सकता हूँ आपसे, सुबह उठता था, सोचता था, कैसे चला जाए, और पर उसके बाद सोचता था कि भाई, 25 किलोमेटर नहीं, 3500 चलने हैं, कैरला की बात है, 3500 किलोमेटर चलने हैं, कैसे चलूँगा, और फिर कंटेनर से उतरता था, चलना शुरू करता था, लोगों से मिलता, तो पिछले, पहले 10-15 दिन में, जिसको आप अहंकार कह सकते हो, घमंड कह सकते हो, सारा गाइब हो गया, क्यूं गाइब हुआ, क्यूंकि भारत माता ने मुझे मेसिज दिया, देखो, तुम अगर निकले हो, अगर कन्या कुमारी से कश्मीर चलने निकले हो, तो अपने दिल से आहंकार मिटाओ, घमंड मिटाओ, नहीं तो मत चलो, और मुझे ये बात सुननी पड़ी, मुझे ये बात सुननी पड़ी, मुझे में उतनी शक्ती नहीं थी, कि मैं इस बात को ना सुनू, और आस्ते आस्ते, मैंने नोटिस किया, मेरी आवाज चुप होती गई, पहले किसान से मिलता था, मैं उसको अपना ग्यान समझाने के कोशिश करता था, थोड़ी जो मुझे में जानकारी है, खेती के बारे में, मनरेगा के बारे में, फर्टिलाइजर के बारे में, मैं कहने के कोशिश करता था, आस्ते आस्ते ही सब बंद हो गया, शान्ति सी आ गई, और सनाटे में मैं सुनने लगा, ये आस्ते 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 ये बदलाव आया, और जब मैं जम्मू कश्मीर पहुँचा, वो भी अजीब सी बात थी, जब मैं जम्मू कश्मीर पहुँचा, मैं बुर्कुछ चुप हो गया, कहलो जैसे मेडिटेशन करता है, प्रियांका और मैं विपासना करते हैं, वैसी बात हो गए, कि बिल्कुल चुप हो गया, मा बैठी है, मैं छोटा सा था, 1977 की बात है, चुनाओ आया, मुझे चुनाओ के बार में कुछ मालूम नहीं था, छे साल का था मैं, एक दिन घर में अजीब सा महौल था, मैं मा के पास गया, बैठी हुई है, इधर नहीं देख रही है, मा के पास गया, मैंने मा से पूछा, मा से पूछा, ममी, क्या हुआ, और मा केहती है, हम घर चोड़ रहे हैं, तब तक मैं सोचता था कि, वो घर हमारा था, तो मैंने मा से पूछा, माह हम अपने घर को के छोड़ रहे हैं, और पहली बार मा ने मुझे बताया, कि राहुल ये हमारा घर नहीं है, ये सरकार का घर है, और अब हमें यहां से जाना है, मैंने मा से पूछा, मा कहां जाना है, कहते हैं नहीं मालूम, नहीं मालूम कहां जाना है, मैं हैरान हो गया, मैंने सोचा था कि वो हमारा घर था, बावन साल हो गए, मेरे पास घर नहीं है, आज तक घर नहीं है, और हमारे परिवार का जो घर है, वो अलाबाद में है, वो भी हमारा घर नहीं है, तो जो घर होता है, उसके साथ मेरा बड़ा अजीब सा रिष्टा है, मैं बारा तुगलक लेन में रहता हूँ, मगर मेरे ले वो घर नहीं है, तो जब मैं निकला, कन्या कुमारी से निकला, मैंने अपने आप से पूछा, कि भाई मेरी जिम्मेदारी क्या बनती है, अब मैं चल रहा हूँ, भारत का दर्शन करने निकला हूँ, भारत को समझने के लिए निकला हूँ, हजारों लाकों लोग चल रहे हैं, भीड है, मेरी क्या जिम्मेदारी है, मैंने थोड़ी देर सोचा, और फिर मेरे दिमाग में एक आइडिया आया, मेरे आफिस के लोगों को मैंने बुलाया, जो मेरे साथ थे, मेरे साथ चल रहे थे, मैंने उग्वा का देखिये, यहाँ पे हजार लोग चल रहे हैं, दक्का लगेगा, लोगों को चोट लगेगी, बहुत भीड है, हमें एक काम करना है, मेरे साइड में, मेरे सामने 20-25 फुट आगे, इस तरफ 20-25 फुट, इस तरफ 20-25 फुट, यह जो जगे है, यह जो खाली जगे है, जिसमें हिंदुस्तान के लोग आएंगे, हमसे मिलने आएंगे, अगले चार महीने के लिए वो हमारा घर है, मतलब यह घर हमारे साथ चलेगा, सुबह 6 बजे, से शाम 7 बजे तक, यह घर हमारे साथ चलेगा, और मैंने, सबसे कहा देखिए, इस घर में जो भी आएगा, अमीर हो गरीब हो, बुजूर्ग हो, युवा हो, बच्चा हो, किसी भी धर्म का हो, किसी भी स्टेट का हो, हिंदुस्तान से बाहर का हो, जानवर हो, उसको यह लगना चाहिए, कि मैं आज अपने घर आया हूँ, और जब वो यहाँ से जाए, उसे लगना चाहिए, कि मैं अपने घर को छोड़ के जा रहा हूँ, छोटा सा आइडिया था, मगर इसकी गहराई मुझे तब नहीं समझाई, जैसे ही मैंने यह किया, जिस दिन मैंने यह किया, उस दिन यात्रा बदल गई, जादू से बदल गई, लोग मेरे साथ राजनेतिक बात नहीं कर रहे थी, मैंने क्या क्या सुना यह मैं आपको बता भी नहीं सकता हूँ, हिंदुस्तान की महिलाओं ने मुझे क्या कहा है इस देश के बारे में, मैं आपको बता नहीं सकता हूं युवाओं के दिल में दर्ब क्या है कैसा है मैं आपको बता नहीं सकता है समझा नहीं सकता हूं कितना बोज उठा रहे हैं तो बिल्कुल रिष्टा बदल गया एक उधारन देता हूँ पता नहीं आपने शाइद नहीं देखा चल रहे थे हम सुबह सुबह साइड में एक महिला भीर में खड़ी थी जिजग के उसने ऐसे किया मुझे जैसे ही मैंने देखा मैंने उसको बुलाया मुझे बात अजीब सी लगी मेरे पास आई मैंने हाथ पकड़ा मुझे एकदम मालूम पड़ गया कि कुछ ना कुछ गल्थ है जैसे मैं प्रियांका का हाथ पकड़ता हूँ वैसे मैंने उसका हाथ पकड़ा था कोई फरक नहीं मैंने सोचा उस समय मैंने सोचा मैंने उस समय सोचा ये मेरी बहन नहीं है ये मैं क्या कर रहा हूँ जो मेरा प्यार मेरी बहन के लिए है मैं इसको कैसे दे रहा हूँ अजीब सा लगा मुझे मेरा हाथ पकड़ती है कहती है राहुल राहुल जी भाईया मैं आप से मिलने आई हूँ क्या बात है मेरा पती मुझे मार रहा है पीट रहा है मैंने का कब कहती है अभी अभी वो मुझे मार रहा था मैं घर से भागी हूँ आप से मिलने तो मैंने कहा कि पुलीस को बुलाएं कहती है नहीं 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 पुलीस को नहीं बुलाएं फिर मुझे कहती है अब मैं जा रही हूँ वापस फिर सिर्फ पिटने जा रही हूँ मगर मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहती थी कि मेरे साथ क्या हो रहा है ये महिला के लिए नहीं है ऐसी लाखों करोणों महिला हैं इस देश में तो ये समुझे सुनने को मिला और इस घर को हम आस्ते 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 जमु कश्मीर तक ले गए पता नहीं शायद मेरा परिवार सालों पहले वहां से आया मैंने सोचा कि अजीब सी बात है कन्या कुमारी से कश्मीर तक मैं ये इस छोटे से घर को ले जा रहा हूँ और यहां मुझे लग रहा है कि मैं वापिस अपने घर जा रहा हूँ कश्मीर में हम गुस्ते हैं वैली से पहले बर्फ है धूप है जैसे आज और हजारों लोग हमारे साथ चल रहे है एक लड़का आता है मेरे पास मेरे साथ चलता है और मुझे से कहता है राहूल जी मैं आप से एक सवाल पूछना चाहता हूँ मैंने का क्या कहता है राहूल जी जब कश्मीर के को दुख होता है जब हमारे दिल में चोट लगती है तो बाकी हिंदुस्तान के लोगों को खुशी क्यों होती है मैंने का गल्द फेहमी में हो ऐसी कोई बात नहीं है मैं कन्या कुमारी से यहां तक आया हूँ मैं दावा दे के कह सकता हूँ कि करोणों लोगों के दिल में यह भावना नहीं है करोणों लोग हर हिंदुस्तानी के दर्द के साथ हर हिंदुस्तानी के साथ खड़े हैं चुने हुए लोग है मैंने कुआ चुने हुए लोग है जो खुश होते हैं हजारों में होंगे मगर हिंदुस्तान में करोणों लोग हैं मेरी आँख में आँख मिलाता है कहता है राहुल जी आज आपने मुझे बहुत खुश कर दिया बातचीत करते हुए मैं देख रहा था चारों और तिरंगा सड़क पे तिरंगा पहनों पे तिरंगा पीछे तिरंगा आगे तिरंगा सब चशें तिरंगा फिर हम वैली में घुशे वैली में घुशते हैं बादल चा जाते हैं दूप गायब हो जाती है और जैसे ही हम घुशते हैं पुलिस वालों ने हमें कहा था कि दो हजार लोग आएंगे मेरे सिक्यरिटी वालों ने सोचा था दो हजार लोग आएंगे जैसे ही हम घुशते हैं वहाँ पे चालिस हजार लोग खड़े जैसे ही पुलिस वालों ने 40,000 लोगों को देखा रसी छोड़ के भाग गए हम देख रहे हैं जिसको रोप पार्टी कहते हैं वो सब गाइब हो गई सब गाइब हो गई मैं देख रहा था हिंदुस्तान के सबसे टर्रिस्ट इन्फेस्टिड जिले में जहां भी आप देखो तिरंगा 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 सब जगे कौन उठाई थे तिरंगा हमारे पास सिर्फ 125 यात्री थे कश्मीर के लोग तिरंगा उठाई थे एक ननी उठाया था हजारों ने उठा रखा था और यही कहानी पूरे कश्मीर में अनंतनाग पुलवामा जिसको टर्रिस इंफेक्टिड डिस्टिक का जाता है हर डिस्टिक में पहाणों पे सड़क पे आगे पीछे तिरंगा किस के हाथ में कश्मीरी युवाओं के हाथ में CRPF के लोग मुझसे कह रहें भईया यह तो हमने कभी जिंदगी में नहीं देखा यह क्या हो गया फिर माया पार्लिमेंट में बने प्रधान मंत्री जी का बाशन सुना कहते हैं कि मैंने भी जाके लाल चौक में तिरंगा फिराया था मैं सुन रहा था मैंने सोचा देखिए हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री को बात समझ नहीं आई बात समझ नहीं आई नरेंद्र मोधी जी ने बीजेपी के पंदरा बीस लोगों के साथ जाकर लाल चौक पे तिरंगा फिराया भारत चौड़ो यात्रा ने लाखों कश्मीरी युवाओं के हाथ से तिरंगा फिराया प्रधान मंत्री को फरक नहीं समझ आया हमने हिंदुस्तान की भावना इस जंडे की भावना जम्मू कश्मीर के युवाओं के अंदर डाल दी आपने अपने जंडे की भावना जम्मू कश्मीर के युवाओं से छीन ली ये फरक है हम में और आप में ये जो जंडा है ये जो तिरंगा है ये दिल की भावना है ये दिल के अंदर से आती है हमने इस भावना को कश्मीर के युवाओं के दिल के अंदर जगाया हमने उनसे नहीं का कि भाईया तुम्हें तिरंगा लहराना है तुम्हें तिरंगा उठा के चलना है नहीं किसी से नहीं कहा अपने आप आए हजारों लाकों आए और अपने हाथ में तिरंगा उठा के चले क्यूं चले मैं आपको बताता हूँ कश्मीरी उभा ने मुझे कहा मुझे कहता है राहूल जी आज मैं आपके साथ तिरंगा लिए चल रहा हूँ जानते हो क्यूं? मैंने कहा क्यूं? कहते क्योंकि आपने हम पर और मुझ पर भरोसा किया है आपने अपना दिल आपने अपना दिल हमारे ले खोला है और हम अपना दिल आपके ले खोलेंगे यह फरक है हिंदुस्तान एक भावना है एक सोचने का तरीका है इज़त है, आदर है, महबबत है और ये जो जंडा है, जो तिरंगा है, इस भावना का ये चिन है और भारत जोड़ो यात्रा ने इस भावना को पूरे देश में फिलाया है और ये काम राहूल गांदी ने नहीं किया है ये काम कॉंग्रेस के कार्य करता ने किया है, कॉंग्रेस के निताओं ने किया है हिंदुस्तान की जंता ने किया है अब देखिए देखिए सरकार की सोच के बारे मैं आज आपको बताना चाहता हूँ कुछ दिन पहले इंटर्वियू में एक मंत्री ने कहा कि चाइना की एकॉनमी हिंदुस्तान की एकॉनमी से बड़ी है तो हम उनसे कैसे लड़ सकते हैं चाइना की एकॉनमी हिंदुस्तान की एकॉनमी से बड़ी है तो हम उनसे कैसे लड़ सकते हैं जब अंग्रेज हम पर राज करते थे क्या उनकी एकॉनमी हमारी एकॉनमी से छोटी थी लड़ाई इसका मतलब जो आपसे शक्तिमान है उससे आप लड़ो ही मत जो आपसे कमजोर है उसी से लड़ो इसको कायरता कहा जाता है सावरकर की विचारधारा सावरकर की विचारधारा अगर जो आपके सामने आपसे कगड़ा है मजबूत है तो उसके सामने अपना सिर जुका दो मत्थम तेक दू हिंदुस्तान हिंदुस्तान के मंत्री कह रहे है हिंदुस्तान का मंत्री चाइना से कह रहा है कि आपकी एकॉनमी हमसे बड़ी है तो हम आपके सामने खड़े नहीं हो सकते है इसको क्या नैशनलिजम कहते है इसको देशबक्ती कहते है क्या ये कौन सी देशबक्ती है ये कौन सी देशबक्ती है जो आप से कमजोर है उसको आप मारो और जो आपसे मजबूत है उसके सामने आप जुक जाओ शब्द है इसके लिए मात्मा गांधी कहते थे सत्यग रहा की बात करते थे सत्यग रहा का मतलब सत्यग रहा का मतलब सत्यग के राष्ते को कभी मत छोड़ो इनके लिए एक नया शब्द है RSS BJP वालों के लिए हम है सत्यग रही वह है सत्यग रही ये सत्यग रही कुछ भी कर लेंगे ये किसी से भी मिल जाएंगे किसी के सामने जुख जाएंगे सत्ता के लिए ये इनकी सचाई है आकरी बात और मुझे बात समझ नहीं आई पार्लिमंट हाउस में मैंने एक उद्योग पती पे आकरमन किया अदानी जी पे मैंने आकरमन किया मैंने कहा कि अदानी जी 609 नंबर से दूसरे नंबर तक कैसे पहुँचे आपकी जो फॉर्वन पॉलिसी बनती है चाहे वो बांगलादेश हो चाहे वो इस्रेल हो औस्ट्रेलिया हो स्री लंका हो सब जगे उनको फाइदा मिलता है इस्रेल में सारे के सारे डिफेंस के कॉंट्राइक मिल गए स्री लंका में एक व्यक्ति कहता है कि राजा पाकसा जी ने उनने कहा कि नरेंद्र मोदी जी ने दबाव डाल कर अधानी जी को कॉंट्रैक दिलवाया तो मैंने सिर्फ एक सवाल पूछा नरेंद्र मोदी जी आपका अधानी जी से रिष्टा क्या है मैंने और कुछ नहीं कहा मैंने सिर्फ सवाल पूछा बहिया बतादो, रिश्टा क्या है? और मैंने ऐसे एक फोटो दिखाई, ऐसे फोटो दिखाई, उसमें नरेंद्र मोदी जी नरेंद्र मोधी जी अधानी जी के हवाइजाज में रिलाक्स करते हुए दिख रहे हैं. तो मैंने पूछा भहिया बता दीजे रिस्ता क्या है अब आपने नोटेस किया होगा कि पूरी की पूरी सरकार सारे के सारे मंत्री अदानी जी की रक्षा करने लग गए अदानी जी की रक्षा करने लग गए कहते हैं जो अधानी जी पर आकरमन करता है वो देश द्रोही है मतलब अधानी जी देश के सबसे बरे देश बग बन गए और बीजेपी और आरेसेस इस व्यक्ति की रक्षा कर रही है सवाल ये उठता है रक्षा क्यों कर रही है क्या है सदानी में जो बीजेपी और आरेसेस को सब मंत्रियों को इसकी रक्षा करने की जरूरत पड़ रही है नहीं सुनिए और सबसे बड़ा सवाल सबसे बड़ा सवाल ये जो शेल कंपनीज है जो हजानों करोर रुपिया हिंदुस्तान भेज रही है ये किसकी है इसमें किसका पैसा है अधानी जी डिफेंस इंडस्री में काम करते है डिफेंस इंडस्री में काम करते है और हिंदुस्तान की सरकार को ये भी नहीं मालूं कि अधानी जी की शेल कंपनीज है बार इसमें investigation क्यों नहीं हो रहा JPC क्यों नहीं हो रही Defense का मामला है देश की रक्षा का मामला है पता तो लगाना चाहिए यह पैसा किसका है Shell Companies किसकी है मगन नहीं तो यह बहुत बड़ा सवाल है LIC का investment है उनका नुक्सान हुआ है Australia में फोटो दिखती है नरेंदर मोधी जी बैटे है स्टेट बैंक चेमन बैटे है वहां के चीफ मिनिस्टर बैटे है अदानी जी बैटे है एक मेज पर स्टेट बैंक एक बिलियन डॉलर का लोन दे रहा है नरेंदर मोधी जी उस मेज पर क्यों बैटे है क्या लेना देना नरेंदर मोधी जी का स्टेट बैंक और अधानी के बीच में क्या लेना देना तो ये सवाल है और ये सवाल मैंने पूछे नरेंदर मोधी जी से पूछे बहुत सीधा जवाब था कोई रिष्टा नहीं है सिंपल सा जवाब था हमने पूछा रिष्टा क्या है नरेंदर मोधी जी कह सकते थे कोई रिष्टा नहीं मगर रिष्टा है रिष्टा है भाई और बेनो अदानी अदानी जी और मोदी जी एक है एक है और देश का पूरा का पूरा धन पूरा का पूरा धन एक व्यक्ति के हाथ में जा रहा है एरपोर्ट, स्पोर्ट्स डिफेंस, इंफ्रस्ट्रक्ट्टर स्टोरेज, अग्रिकल्ट्ट्रल स्टोरेज सेब, हिमाचल प्रदेश में सेब, कश्मीर में सेब व्यक्ति के हाथ में जा रहा है और जब हम प्रदानमंत्री से पूछते हैं ये 609 से 2 कैसे पहुचा बस ये बता दीजे रिष्टा क्या है हमारी पूरी की पूरी स्पीच एक्सपंज हो जाती है कारगे जी की पूरी की पूरी स्पीच पूछेंगे रुकेंगे नहीं जब तक सचाई नहीं निकलेगी अधानी जी की सचाई नहीं निकलेगी तब तक हम नहीं रुकेंगे क्योंकि और इसका एक कारण है भाईो और बहनों और खास तोर से जो लोग अधानी जी के कमपनी में काम करते हैं उनसे मैं कहना चाहता हूँ ये आपकी जो कमपनी है ये देश को नुकसान पहुचा रही है ये देश के पूरे के पूरे इंफ्रस्ट्रक्चर को छीन रही है बाईयों और बहनों याद रखिये अजादी की लड़ाई भी इस्ट इंडिया कमपनी के खिलाफ हुई थी वो भी एक कमपनी थी उस कमपनी ने भी हिंदुस्तान का सारा धन सारा इंफ्रस्ट्रक्चर पोर्ट्स सारा गसारा उठा लिया था इतिहास रिपीट हो रहा है इतिहास रिपीट हो रहा है ये देश के खिलाफ काम हो रहा है और अगर देश के खिलाफ काम होगा तो कॉंग्रेस पार्टी खड़ी हो जाएगी लड़ जाएगी आखरी बात कहना चाहता हूँ देखिए ये पार्टी तपस्वियों की पार्टी है ये पुझारियों की पार्टी नहीं है ये तपस्वियों की पार्टी है ये तपस्या की पार्टी है और आपने देखा छोटी सी तपस्या की चार महीने की तपस्या की और आपने देखा कॉंग्रेस पार्टी में कैसी जान आई कॉंग्रेस पार्टी के कारेकरता में कैसी जान आई देश में कैसी जान आई तपस्या बंद नहीं होनी चाहिए तपस्या बंद नहीं होनी चाहिए प्रोग्राम चलना चाहिए तपस्या का प्रोग्राम होना चाहिए उसमें हर कॉंग्रेस के कार्यकरता को शामिल होना चाहिए हर नेता को शामिल होना चाहिए उस प्रोग्राम में दर्द लगना चाहिए मुश्किल होनी चाहिए पसीना निकलना चाहिए चोट लगनी चाहिए कारगे जी कॉंग्रेस के प्रेजिडेंट है सीनियर नेता बैठे है तपस्या का प्रोग्राम बनाईए हम सब मिलकर तपस्या में शामिल होंगे अपना खून अपना पसीना इस देश को देंगे और जैसे मैं आपको गैरंटी देता हूँ जैसे ही हम तपस्या में खड़े हो जाएंगे पूरा का पूरा हिंदुस्तान हमारे साथ तपस्या में खड़ा हो जाएगा क्योंकि ये देश तपस्यों का है तो प्रोग्राम बनाईए खारगेजी प्रोग्राम बनाईए आपकी पूरी की पूरी टीम जिसमें मैं शामिल हूँ कॉंग्रेस के सब नेता शामिल है हर एक कार्यकरता शामिल है देश की जनता शामिल है उस प्रोग्राम को हम चलाएंगे तपस्या करेंगे अपना खुन पसीना देंगे बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंद नमस्कार